जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे इस चैनल NEXTAIM आपका स्वागत है। देखिए, NABARD BANK के अंतर्गत पे 27 JULY 2024 को यहाँ पर 102 पोस्टों के लिए नोटिफिकेशन अपडेट किया है। देख लेंगे आपके फॉर्म फिल करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे निकल के आ रहा है, पूरा इस वीडियो के अंतर्गत पर आपके लिए डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़े, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXTAIM को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी कंटेंट, जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास समय पर उपलब्ध हो जाएगा। National Bank for Agriculture and Rural Development जिसको कहा जाता है। फॉर्म फिल करने का डेट स्टार्ट हो चुका है 27 JULY 2024 से लेकर 15 अगस्त 2024 इसका फॉर्म फिल करने का लास्ट डेट है। ऑफिशियल वेबसाइट अभी देख लेंगे आगे वैसे इसका क्या चीज़ें हैं। Online application registration and payment of online fees और इंटीमेशन से जो चार्ज इंक्लूड है 27 JULY 2024 से लेकर 15 अगस्त 2024 है। फेज फर्स्ट का प्रीलिमिनरी बेस के अंतर्गत प्री का जो एग्जाम होना आपका है वो फर्स्ट सितंबर 2024 को हो जाएगा, जिससे कि आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा है। ठीक है, देखिए यहाँ पर वैकेंसी का जो क्रम दिया गया है 102 पोस्ट हैं, सारी बटी हुई है वैकेंसी, जैसे कि यहाँ पर टोटल कर लेंगे। ठीक है, आप देख लीजिएगा ज़्यादा जो भी चीज़ें होती है कैटेगरी के अंतर्गत पे क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे यहाँ पर जनरल के अंतर्गत पे 50 पोस्ट हैं जनरल बेस के अंतर्गत पे, ठीक है, ए एम हो गया, फिर उसके बाद चार्टर्ड अकाउंटेंट सी के लिए 4 पोस्ट हैं और फाइनेंस बेस के अंतर्गत पे 7 पोस्ट हैं। फोर्थ नंबर का है कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए 16 पोस्ट हैं, 16 पोस्ट है। एग्रीकल्चर के अंतर्गत अंतर्गत 2 पोस्ट है, एनिमल हस्बेंड्री के अंतर्गत पर 2 पोस्ट है, फिशरीज के अंतर्गत पर 1 पोस्ट है, फूड प्रोसेसिंग के अंतर्गत पे 1 पोस्ट है, फॉरेस्ट्री के अंतर्गत पे 2 पोस्ट है और प्लांटेशन एंड हॉर्टिकल्चर बेस के अंतर्गत पे 1 पोस्ट है, जियो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत पे 1 पोस्ट है। फिर उसके बाद में डेवलपमेंट मैनेजमेंट में 3 पोस्ट है, स्टैटिक्स में 2 पोस्ट है, सिविल इंजीनियरिंग के अंतर्गत पे 3 पोस्ट है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत पे 1 पोस्ट है और इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग एंड साइंस में 2 पोस्ट है, ह्यूमन रिसोर्स और मैनेजमेंट के लिए 2 पोस्ट है इसके अंतर्गत पे है। और राजभाषा के लिए जो नीचे आपको दिख रहा है यहाँ पर जैसे total assistant manager total base के अंतर्गत तो 100 पोस्ट है। फिर उसके बाद में ए एम है, यहाँ पे जैसे लिखा हुआ दिख रहा है आपको, मैं हाईलाइट कर देता हूँ, चलिए आपके लिए यहाँ पे ये देखिए ये वाला, ठीक है, राजभाषा जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है, क्लियर कर देता हूँ। राजभाषा के अंतर्गत आपका टोटल कितनी वैकेंसी, 2 पोस्ट इंक्लूड है, टोटल क्या है यहाँ पर 102 पोस्ट है, जैसे कि 46 11 कैटेगरी वाइज है, 11 10 26 और 9 पोस्ट इसके कैटेगरी वाइज इसके अंतर्गत पे इंक्लूड किया गया। देखिए unreserved schedule caste schedule tribe OBC EWS फिर टोटल किया गया। ठीक है, वैकेंसी का इन्फॉर्मेशन आपने देख लिया है। फिर ये स्टडी कोड जो भी है, ये चीज़ें यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, कैटेगरी क्या क्या चीज़ें आपकी यहाँ पर इंक्लूड होनी है वो यहाँ पर बात किया गया है। फिर उसके बाद में अभी देखते हैं आगे पीडब्ल्यूबीडी के लिए क्या चीज़ें हैं, किस कैटेगरी के अंतर्गत पे क्या चीज़ें हैं, थोड़ा सा डीपली बहुत सारा दे देता है इन्फॉर्मेशन। आपके पास टाइम होगा तो आप वेबसाइट पर डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं इसको बैठ के। ठीक है, देखिए जैसे यहाँ पर एकेडमिकल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो जनरल के अंतर्गत पर जो वैकेंसी अपडेट है यहाँ पर ये देखिए ये वाला, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, bachelor degree in any subject from a recognised university institute with a minimum of 60% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicants 55% in aggregate, और पोस्ट ग्रेजुएट के अंतर्गत पे degree M B A oblique P G D M with a minimum of 55% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicants 50% in the aggregates, और C A oblique C S I C W A और P H D from institutions recognised by the G O I oblique U G C university grant commission जिसको कहा जाता है, ठीक है। चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए क्वालिफिकेशन क्या कहा गया है यहाँ पर शॉर्ट में देख लेते हैं। Bachelor degree in any discipline from a recognised university institute with membership of institute of chartered accountant of India I C A I, the membership of I C A I must has been obtained on before 1 जुलाई 2024, बिफोर मतलब इससे पहले होना चाहिए, ठीक है। इससे रजिस्टर्ड होता है आई सी ए आई जो चार्टर्ड सी ए का जो एजुकेशन लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फाइनेंस बेस के अंतर्गत पे बी बी ए मांगा गया है, फाइनेंस और ऑब्लिक बैंकिंग हो गया है, और बी एम एस मांगा गया है फाइनेंस और बैंकिंग के लिए from a recognised university institute with 60% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicant 55% in aggregates. और कहा गया 2 इयर्स फुल टाइम, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया, ठीक है, पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि ऊपर इंक्लूड किया गया है, एक बार देख लेते हैं यहाँ पे और क्या क्या कहा गया है। 2 इयर्स फुल टाइम से जो भी चीज़ इंक्लूड है, जैसे यहाँ पर लिखा गया है 2 years full time PG diploma in management finance oblique है फुल टाइम एम बी ए, और फाइनेंस से है M M M M S finance degree with 55% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicant 50% in aggregates from institute university recognised by G O I oblique है। उसके साथ में कहा गया है कि U G C will bachelor degree in any discipline candidates will be required to submit जो भी है यहाँ पर certificate from institute oblique university regarding specialisations in finance. और कहा गया है बैचलर ऑफ फाइनेंस जो इसके अंतर्गत पे फाइनेंशियल बेस के अंतर्गत पे जो इंक्लूड है, एंड इन्वेस्टमेंट एनालिस्ट बेस के अंतर्गत पे 60% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicant 55% marks से लेके आना यहाँ पर जरूरी है। डिजरेबल बेस के अंतर्गत की बात करेंगे तो candidate who have chartered finance analyst base के अंतर्गत पर degree from C F A institute U S A financial risk managers F R M जिसको कहा जाता है, degree from global associations of risk professionals G A R P professionals risk managers, degree from professionals जो रिस्क यहाँ पे है ये चीज़ है ना मैनेजर्स के लिए इंस्ट्रूमेंट जो है इंटरनेशनल एसोसिएशंस पी आर जिसको शॉर्ट में एम आई ए कहा जाता है, certificate of E S G investings from C F A institute U S A sustainability of and climates risk S C R certificate from global associations of risk professionals G A R P जिसको कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। फिर उसके बाद में है कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत पे चौथे नंबर का जो पॉइंट है, फोर्थ नंबर का पॉइंट, ये चीज़ देख लीजिएगा।
जैसे कि कहा है 4 year bachelor engineering technology degree in computer science, computer engineering oblique information technology और इलेक्ट्रॉनिक्स है, electronics, electronics and telecommunications, electronics and communications, electronics and instrumentation. फिर है डेटा साइंस ऑब्लिक है machine learnings and artificial intelligence from, from any recognised university oblique है institutions with 60% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicant 55% marks in aggregates. और कहा गया है post graduate degree in computer science, computer engineering, computer applications, information technology, electronics oblique है electronics and telecommunications, electronics and communications, electronics and instrumentation, data science and machine learning and artificial intelligence with 55% marks, schedule caste schedule tribe applicant 50% marks लेके आना जरूरी है इनके लिए in aggregates from recognised university oblique institutions. और कहा गया है graduation with 60% marks, schedule caste schedule tribe P W B D applicant 55% marks in aggregates from recognised university institutions and having passed department of electronics and जो है, जो है यहाँ पे आगे क्या किया गया है, इंक्लूड किया गया। जैसे कि यहाँ पर कहा गया है कि accreditations of computers course D O E A double C B level यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, ठीक है। डिसेबल कहा गया है कैंडिडेट विथ डिप्लोमा और पोस्ट जो है graduation diploma in data science यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, ठीक है। एग्रीकल्चर के लिए कहा गया है bachelor degree in agriculture from any recognised university institute with minimum of 60% marks, P W B D applicant 55% marks in aggregates और 2 years full time post graduate degree in agriculture soil base के अंतर्गत, soil science and agronomy base के अंतर्गत यहाँ पे इंक्लूड किया गया है और with a minimum of 55% marks P W B D applicants 50% in aggregates from recognised university और इंस्टीट्यूशन से ऐसे कहा गया है, ठीक है। उसके बाद में एनिमल हस्बेंड्री के लिए क्या चीज़ कही गई है, जैसे कि यहाँ पर बात किया गया है bachelor degree in veterinary science के लिए, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है वेटनरी साइंस है ऑब्लिक है animal husbandry from recognised university with a minimum of 60% marks, P W B D applicants 55% in aggregate और post graduate degree in veterinary science oblique है animal husbandry with a minimum और 55% marks, P W B D applicants 50% in aggregates from recognised university और इंस्टीट्यूट बेस के अंतर्गत। फिशरीज के लिए देखिए यहाँ पर क्या चीज़ है qualification, bachelor degree in fisheries science से इंक्लूड किया गया है from recognised university institute with 60% marks, S T और पी डब्ल्यू बी डी एप्लीकेंट के लिए 55% मार्क्स इन एग्रीगेट और post graduate degree in, in fishery science with 55% marks, schedule tribe और P W B D applicants 50% in aggregate from recognised university और इंस्टीट्यूट। उसके बाद में है फूड प्रोसेसिंग के लिए bachelor degree in food processing, food technology और dairy technology from recognised university oblique institute with 60% marks, P W B D applicants 55% in aggregates और कहा गया है post graduate degree in food processing, food technology और dairy technology with 55% marks, P W B D applicants 50% in aggregates from recognised university और इंस्टीट्यूशंस, ठीक है। फॉरेस्ट्री के लिए क्या कहा गया है, देखिए जैसे कि यहाँ पर है bachelor degree in forestry base के अंतर्गत from recognised university institute with 60% marks, PWBD applicants 55% in aggregates और है post graduate degree in forestry with 55% marks, PWBD applicants 50% in aggregates from recognised university oblique है इंस्टीट्यूशंस। प्लांटेशंस और है हॉर्टिकल्चर बेस के अंतर्गत पे bachelor degree in horticulture from recognised university with a minimum of 60% marks, PWBD applicant 55% in aggregate और post graduate degree in horticulture with a minimum of 55% marks, PWBD applicant 50% in aggregates from recognised university और इंस्टीट्यूशंस। जो इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिक्स के लिए जो यहाँ पर इंक्लूड है, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है, क्या चीज़ें देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर इंक्लूड दिया गया है जियो इंफॉर्मेटिक्स के लिए bachelor degree in geoinformatics, geo informatics जैसे कहा गया from any recognised university institutions with 60% marks, PWBD application applicant जो भी इनके अंतर्गत इंक्लूड होगा, applicants 55% marks in aggregates और post graduate degree in geo in in geo information informatics जिसको कहा जाएगा, ठीक है, पूरा इंक्लूड ऐसे किया गया geo informatics with a minimum of 55% marks, PWBD applicants 50% in aggregates from recognised university और इंस्टीट्यूशंस। देखिए उस, उसके बाद में है डेवलपमेंट मैनेजमेंट के लिए bachelor degree in social work, rural development, rural management, development studies, development management, development administration, economics development, जैसे कि यहाँ पर हो गया development economics from any recognised university oblique institute with sixty percent marks, schedule tribe and PWBD applicants fifty five percent in aggregates और post graduate degree in social work, rural development, rural management, development studies oblique है development management, development administration, economics, development economics with with 55% marks, ST और PWBD applicant application applicant जो भी इसके अंतर्गत इंक्लूड होगा, ठीक है, एप्लीकेंट्स जैसे लिखा गया 50% in aggregates from recognised university oblique institutions. फिर उसके बाद में स्टैटिक्स के लिए क्या है क्वालिफिकेशन, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, पूरा इंक्लूड किया गया, जैसे है bachelor degree in statistics, mathematical statistics और मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स और इकोनो इकोनोमेट्रिक्स, स्टैटिक्स एंड इंफॉर्मेटिक्स और है अप्लाइड स्टैटिक्स एंड हो गया informatics from recognised university institute with sixty percent marks, schedule tribe and PWBD applicant fifty five percent marks in aggregate और है post graduate degree in statistics, mathematical statistics, mathematical economics और इकोनो इकोनोमेट्रिक्स इंक्लूड है, statistics and informatics, applied statistics and informatics with minimum of 55% marks, ST और PWBD applicants 50% in aggregate from recognised university और इंस्टीट्यूशंस। सिविल इंजीनियरिंग के लिए क्या कहा गया है, जैसे कि यहाँ पर कही गई है bachelor degree in Civil engineering from any recognised university institutions with 60% marks, PWBD applicants 55% in aggregates और post graduate degree in civil engineering with minimum of 55% marks, PWBD applicants 50% in aggregate from recognised university और इंस्टीट्यूशंस। उसके बाद में नीचे दिया गया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए जो है बैचलर डिग्री इन बैचलर मांगा गया, ठीक है, bachelor degree in electrical engineering, electrical and electronics engineering from any recognised university institutions with 60% marks, ST और PWBD applicants 55% in aggregates और post graduate degree in electrical engineering oblique electronics and electronics engineering with 55% marks, ST and PWBD applicant 50% in aggregate from recognised university और इंस्टीट्यूशंस। और इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग है ऑब्लिक साइंस जैसे इंक्लूड किया गया है, जैसे इसके लिए क्या कहा गया qualification bachelor degree in environmental engineering होना चाहिए। और उसके बाद में यहाँ पे environmental science from any recognised university oblique institution with 60% marks, ST और PWBD applicants के लिए 55% मार्क्स इन एग्रीगेट्स और post graduate degree in environmental engineering oblique है environmental science with 55% marks, schedule tribe PWBD। PWBD का फुल फॉर्म होता है physical with benchmark disabilities applicants 50% in aggregates from recognised university और इंस्टीट्यूशंस। ह्यूमन रिसोर्सेज और मैनेजमेंट के लिए कहा गया है bachelor degree from any recognised university institution and 2 years full time post graduate degree diploma in personnel management और इंडस्ट्रियल से रिलेशन से रिलेटेड ह्यूमन रिसोर्स से रिलेटेड और human resource development labour law with 60% marks और शेड्यूल कास्ट और PWBD के लिए 55% marks in aggregate from a recognised university और इंस्टीट्यूशन से। Assistant manager in grade A के लिए है जो है यहाँ पर राजभाषा के लिए, तो इसके लिए क्या है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसे कि यहाँ पर कहा गया राजभाषा के लिए bachelor degree from a recognised university in English और Hindi medium with a Hindi and English as a compulsory of elective electives subject with a minimum of 60% marks SC और PWBD applicants 55% और equivalent of aggregates and PG diploma in translation minimum 1 years in Hindi और English and vice versa from any recognised university. जैसे और कहा गया candidate must have study English and Hindi as subject in at least 2 years of bachelor degree course. और कहा गया है master degree in Hindi with a minimum of 60% marks in aggregates SC और PWBD के लिए एप्लीकेंट के लिए 55% marks, candidate must have studies English as main and elective subject in at least 2 years of bachelor degree course. और कहा गया है मास्टर डिग्री, जैसे यहाँ पर लिखा गया master degree in English with minimum of 60% marks in aggregates और PWBD base के अंतर्गत एप्लीकेंट के लिए 55% marks, candidate must have studying इस बेस के अंतर्गत पे Hindi as main elective subject in at least 2 years of bachelor degree course, ये चीज़ होना चाहिए। Candidate must be Able to translate from English to Hindi and vice versa, ठीक है, मतलब अदरवाइज जो इसके अंतर्गत पे कहा जाता है, ये चीज़ें होनी चाहिए। जैसे परसेंटेज की बात करेंगे जहाँ पे सिक्सटी परसेंट कहा गया है तो जो इसका टेन में से मार्क्स किया जाता है तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव होना चाहिए, वो सिक्सटी परसेंट माना जाएगा फर्स्ट डिवीजन। और सेकंड के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट के लिए six point two five second, और उसके बाद में फिफ्टी परसेंट एवरेज यहाँ पे एजुकेशन में क्वालिफिकेशन मांगा गया है, परसेंटेज इतना होना चाहिए आपका जो भी है, तो उसमें टेन में से परसेंटेज है तो फाइव पॉइंट सेवन फाइव, और फोर्टी फाइव परसेंट की बात करेंगे तो फाइव पॉइंट टू फाइव होना चाहिए, ठीक है, टेन में से मार्क्स, तब उसके लिए एलिजिबल होगा। ये थोड़ा सा इनके द्वारा यहाँ पर कुछ चीज़ें स्किल संबंधी इंक्लूड किया गया, नेचर ऑफ वर्क, तो थोड़ा बहुत देख लीजिएगा आप इन चीज़ें। और एज की बात करेंगे तो आपका जो यहाँ पर एज इंक्लूड किया गया है, क्या चीज़ें हैं, एज की बात कही गई है एक जुलाई 2024 में, मैं हाईलाइट कर देता हूँ आपके लिए। एक जुलाई 2024 में आपका डेट ऑफ बर्थ दो सात उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर एक सात दो हज़ार तीन के बीच में, एक जुलाई दो हज़ार तीन के बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। कैटेगरी में जो चीज़ें हैं एज में छूट दी जाएंगी एटसेट्रा जो भी चीज़ें हैं। जैसे यहाँ पर थोड़ा सा सिलेबस है तो आपका देखिए सिलेबस के अंतर्गत पर जो चीज़ें हैं, जैसे प्रिलिमिनरी प्री का जो एग्जाम होना है तो यहाँ पर क्या है, ग्रेड ए के लिए जो है सबसे पहले है टेस्ट ऑफ रीजनिंग के लिए ट्वेंटी क्वेश्चन और उसके बाद में ट्वेंटी मार्क्स है, इंग्लिश लैंग्वेज के लिए thirty question thirty marks, computer knowledge है twenty question twenty marks, fourth number है quantitative aptitude twenty question twenty marks, और डिसीजन मेकिंग के लिए टेन क्वेश्चन टेन मार्क्स, और सिक्स नंबर है general awareness twenty question twenty marks, फिर सेवन नंबर है eco and social issues with है focus on the rural India से फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स यहाँ पर होगा। फिर उसके बाद में एटवें नंबर का है agriculture and rural development with emphasis और रूरल इंडिया, तो इसमें फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स है, two hundred question two hundred marks का है। वर्जन की बात करेंगे तो यहाँ पे हिंदी इंग्लिश और एटसेट्रा लैंग्वेजों में इसके अंतर्गत पे बायलैंग्वेज बेस के अंतर्गत पे यहाँ पर पेपर आपके लिए इंक्लूड किया जाएगा। टाइमिंग की बात करेंगे तो बायलैंग्वेज का मतलब है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, और उसके बाद में टाइमिंग आपको 120 मिनट दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, 200 क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे पेपर सेकंड है उसके बाद में मेन एग्जाम टेस्ट है स्ट्रक्चर फॉर ग्रेड ए के लिए, तो यहाँ पर जैसे पेपर है तो पेपर जो फर्स्ट है तो जनरल इंग्लिश है, ओनली डिस्क्रिप्टिव बेस में, और number of question three question होंगे, हंड्रेड मार्क्स का होगा, ड्यूरेशन नब्बे मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में सेकंड पेपर है इकोनो, इकोनॉमिक्स बेस के अंतर्गत पे and social issue and agriculture से एंड रूरल डेवलपमेंट के लिए ऑब्जेक्टिव होगा थर्टी, यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा number of question thirty question होंगे, फिफ्टी मार्क्स का होगा। जैसे कहा गया कि six question will be asked of which candidate will be required to attempt four question, मतलब ये चीज़ आपको क्या करनी है, फोर क्वेश्चन इसके अंतर्गत छह क्वेश्चन दी जाएंगी, छह में से आपको चार क्वेश्चन है अटेम्प्ट करना है। टू ऑफ फिफ्टीन मार्क्स, मतलब दो क्वेश्चन आपके क्या होंगे पंद्रह पंद्रह मार्क्स के, two four two of fifteen marks each, मतलब ये चीज़ें आपके ऐसे होंगे, and two of ten marks each, दो क्वेश्चन आपके पंद्रह पंद्रह नंबर के होंगे, दो क्वेश्चन आपके दस दस नंबर के होंगे, नब्बे मिनट का आपको टाइमिंग दिया जाएगा, ठीक है, समझ गए इसके अंतर्गत पे क्या है। छः में से चार क्वेश्चन करने, चार क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह नंबर के होंगे और दो क्वेश्चन दस दस मार्क्स के होंगे, ठीक, ध्यान रखना इसमें।
और उसके बाद में देखिए मेंस एग्जामिनेशन फॉर पोस्ट जो है स्पेशलिस्ट के लिए जो यहाँ पर पेपर होगा तो जनरल इंग्लिश का जो पेपर होना है तो यहाँ पर क्या है ऑनलाइन है, डिस्क्रिप्टिव बेस में थ्री क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड मार्क्स और नब्बे मिनट के अंतर्गत पर पेपर सॉल्व करना है। दूसरा पेपर है जो है स्टीम बेस में स्पेसिफिक्स जो आपका पेपर होगा, तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव बेस के अंतर्गत पे पेपर होना है, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करेंगे तो क्वेश्चन क्या थर्टी बेस का यहाँ पर एवरेज है जो भी चीज़ है ऑब्जेक्टिव में, और दूसरा दूसरा फिफ्टी मार्क्स का है, ये चीज़ ध्यान रखना ऑब्जेक्टिव। एक बार मैं कन्फ्यूजन क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो पेपर है तो पहला ऑब्जेक्टिव है, थर्टी क्वेश्चन होंगे, फिफ्टी मार्क्स का होगा, थर्टी मिनट का आपको टाइमिंग दिया जाएगा। दूसरा डिस्क्रिप्टिव पेपर है जिसमें छह क्वेश्चन में से चार क्वेश्चन सॉल्व करने, दो क्वेश्चन आपके पंद्रह पंद्रह फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स का होगा, दो क्वेश्चन आपके टेन मार्क्स का होगा, पचास मार्क फिफ्टी मार्क्स का आपका होगा और नब्बे मिनट का आपको इसको सॉल्व करने के लिए इसमें भी टाइमिंग दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद में राजभाषा के अंतर्गत जो आपका पेपर होना है, पहला पेपर इंग्लिश लैंग्वेज का है, ऑनलाइन है, डिस्क्रिप्टिव बेस में तीन three question, number of question three है, मार्क्स हंड्रेड मार्क्स, नब्बे मिनट का टाइम दिया जाएगा। दूसरा है stem of the specifics paper होना है, पेपर सेकंड ऑब्जेक्टिव में थर्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स, उसके बाद में थर्टी मिनट का टाइमिंग और डिस्क्रिप्टिव टाइप का जो पेपर है तो सिक्स क्वेश्चन है जिसमें से दो क्वेश्चन है आपके फिफ्टीन मार्क्स का होगा, दो क्वेश्चन दस दस मार्क्स का होगा, पचास नंबर का होगा, फिफ्टीन मार्क्स का होगा, नब्बे मिनट का आपको टाइमिंग दिया जाएगा, एक डेढ़ घंटे का आपको टाइमिंग दी जाएगी इसके अंतर्गत पर, ठीक है। उसके बाद में देखिए जो है यहाँ पे मैंडेटरी है एमसीक्यू बेस के अंतर्गत पर नब्बे मिनट के ड्यूरेशन के अंतर्गत पर होगा, साइकोमेट्रिक बेस के अंतर्गत पर जो यहाँ पर कहा गया है। उसके बाद में इंटरव्यू आपका फिफ्टीन मार्क्स का होगा ग्रेड ए के अंतर्गत पर जो भी चीज़ यहाँ पर इंक्लूड होगी, ठीक है, ध्यान देना। जैसे पेपर फॉर इंग्लिश के अंतर्गत यहाँ पर थोड़ा सा सिलेबस डीपली दिया होगा, आप देख लीजिएगा अगर आपके पास में अगर टाइम होगा इसमें। तो देखिए यहाँ प्रिलिमिनरी जो एग्जाम है आपका कहाँ कहाँ पर अगर एग्जाम सेंटर आना, आपका जो स्टेट है स्टेट के अंतर्गत पे नियरेस्ट सिटी है तो उसमें एग्जाम सेंटर यहाँ पे दिया गया। देखिए सारा यूटी यूनियन टेरिटरी और स्टेट को इंक्लूड करके थर्टी थ्री बेस के अंतर्गत पे एग्जाम सेंटर यहाँ पे बनाए हैं, टोटल स्टेट और यूटी को इंक्लूड करके। इसके अंतर्गत में जो सिटी है, फिर उसके बाद में फेज सेकंड के लिए जो इंपॉर्टेंट सिटी है उनमें एग्जाम सेंटर होना है स्टेट के अंतर्गत पे। इंपॉर्टेंट स्टेट के इंपॉर्टेंट सिटी, वैसे इंपॉर्टेंट सारे तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो कुछ टॉप स्टेट के अंतर्गत पर आता है तो उसके अंतर्गत के कुछ सेंटर बनाए गए हैं, ठीक है, ताकि सबको सूटेबल हो एग्जाम के लिए। फॉर्म फीस की बात करेंगे तो for schedule caste, schedule tribe, physical with benchmark disability, P W V D के लिए एक सौ पचास रुपये फॉर्म फीस है। For for all other candidate के लिए यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये सारा का सारा फॉर्म फीस पे करना है, ठीक है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करनी है, फॉर्म फीस पे करते टाइम पे सारा चीज़ जो चीज़ें का सावधानीपूर्वक फॉर्म फीस पे कीजिएगा, फॉर्म फिल कीजिएगा ताकि कोई इश्यू आपका आने वाले समय पर न हो, ठीक है। जैसे ऑफिशियल वेबसाइट की बात करेंगे तो C G R S I B P S dot in दिया गया। वैसे तो अगर कुछ नहीं है, अगर कन्फ्यूजन है तो सरकारी रिजल्ट पर जाकर भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। देखिए ये फॉर्म यहाँ पे देखिए, वैसे तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट एक ये भी है, ठीक है। अब देखिए क्लियर जारी हो गया है। ये देखिए NABARD डॉट ओ आर जी करके ऑफिशियल वेबसाइट है, triple W NABARD dot O R G dot पर जाकर N A B R D dot O R G Google या क्रोम पर सर्च कीजिएगा। सॉलिड रूप से समझ गए होंगे। देखिए online application, registration and payment of online fees and intimation से चार्ज जो इंक्लूड है 27 JULY 2024 से लेकर 15 अगस्त 2024 तक है। अभी आपके पास में बहुत सारा टॉपिक टाइम।
टाइम है, आप इसके लिए फॉर्म फीस या एटसेट्रा जो भी प्रोसीजर करना है, अभी स्टार्टिंग ही हुई है, ठीक है। थर्टी थ्री पेज के अंतर्गत NABARD के द्वारा इन्फॉर्मेशन आपके लिए अपडेट किया गया था। देखिए एक बार शॉर्ट रूप से मैं वापस आपके लिए नोटिफिकेशन यहाँ पर एक बार रिलेट कर रिलेट कर देता हूँ ताकि आपके जानने के लिए कोई कन्फ्यूजन न हो सके, ठीक है। सबसे पहले हमने देखा कि कब से कब आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और आपका एग्जाम प्रीलिम्स का एग्जाम कब होगा और 102 पोस्ट है, किस कैटेगरी के अंतर्गत पे कितनी वैकेंसी है, ये चीज़ें हमने देख लिया। आपका जो भी कैटेगरी होता है unreserved, schedule caste, schedule tribe etcetera जो भी चीज़ें इसके अंतर्गत पे होंगी। फिर उसके बाद में यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन संबंधी जो चीज़ें आ रही थी कि आपका क्या चीज़ होगा, आपका जो भी जैसे एनिमल हस्बेंड्री है तो इसके अंतर्गत पे क्या क्वालिफिकेशन है, फिशरीज है तो इसके अंतर्गत पे क्या है, फूड प्रोसेसिंग है तो क्या है, फॉरेस्ट्री है तो क्या है, प्लांट्स और हॉर्टिकल्चर बेस है एटसेट्रा जो भी है, जियो इन्फॉर्मेटिक्स बेस के अंतर्गत तो सारा का सारा मैंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लिया था, डिस्कस भी कर लिया कि किस कैटेगरी के अंतर्गत पे कितना परसेंटेज मार्क्स होना जरूरी है, क्या डिग्री है, डिप्लोमा है, क्या चीज़ें क्या मांगी गई है, वो पूरा हमने यहाँ पर क्लियर कर लिया, ठीक है। उसके बाद में अगर परसेंटेज का अगर आपको मालूम नहीं हो रहा है कि टेन पॉइंट में से कितना है, तो यहाँ पर दिया गया इन्होंने कि सिक्सटी परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट और फिफ्टी परसेंट और फोर्टी फाइव परसेंट टेन में से अगर एवरेज निकालेंगे तो कितना यहाँ पर एवरेज निकल रहा है। फिर उसके बाद में थोड़ा सा स्किल की बात करिए, रिलैक्सेशन के अंतर्गत पर हमने बात किया। फिर उसके बाद में हमने थोड़ा सा डिपार्टमेंटली बेस के अंतर्गत प्रीलिम्स के अंतर्गत जो सिलेबस है किस किस टॉपिकों से एग्जामिनर आपको पूछेगा, फिर एटसेट्रा जो भी इंपॉर्टेंट जानने के लिए था, ठीक है। उसके साथ साथ में हमने यहाँ पर रिलेट किया, फॉर्म फीस की आई वो चीज़ें बात करी, एग्जाम सेंटर आपका क्या चीज़ें होगा वो बात हो गई है यहाँ पर। और उसके बाद में यहाँ पर फॉर्म फीस का भी हमने देख लिया था, ठीक। फिर उसके बाद में हमने देखा कि कौन से वेबसाइट पर जाके आपको फॉर्म फिल करना है, NABARD डॉट ओ आर जी आपको आपको गूगल या क्रोम पर सर्च कर लेना है। फिर उसके बाद में आपका फॉर्म फिल करना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ गए होंगे, शॉर्ट रूप से पूरा इन्फॉर्मेशन आपके लिए प्रोवाइड कर दिया है, जो NABARD BANK के अंतर्गत पे अलग अलग डिपार्टमेंटों के लिए 102 पोस्टों के लिए जो नोटिफिकेशन अपडेट प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। यदि आप इसके लिए एलिजिबल है, यदि आपके पास में एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो आप अगर इसके लिए एलिजिबल है तो इस फॉर्म फीस को, को फॉर्म फिल करिएगा, फॉर्म फीस को पे करते हुए साथ साथ में तो पूरा इन्फॉर्मेशन दोस्तों उम्मीद करूंगा कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। शॉर्ट रूप से मैंने पूरा इन्फॉर्मेशन आपको कम समय के अंतर्गत पे मेरा टारगेट रहता है कि मैं आपको समझाने की कोशिश करूं ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। यदि आज का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और हमारे इस चैनल NEXTAIM को सब्सक्राइब कीजिए। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।